ऑयल, चुनो सही।
नमस्कार, साथ की बड़ी खबर देख रहे हैं आप। मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ।
नमस्कार, मैं हूं रीनू यादव। शुरुआत करेंगे खबरों की। सबसे पहले एक अच्छी खबर की बात करेंगे, जहां भगवान बद्री विशाल के कपाट पूरे विधि विधान के साथ भक्तों के लिए खोल दिए गए हैं।
कपाट खुलने के समय करीब 20,000 से ज्यादा श्रद्धालु वहां मौजूद रहे। मंदिर को भव्य सजाया गया था और अगले 6 महीने तक भक्त यहां भगवान बद्री विशाल के दर्शन कर सकेंगे। और यह जो मंदिर की तस्वीर आप देख रहे हैं, देखिए फूलों से सुसज्जित भगवान बद्री विशाल का धाम, जहां पर 20,000 के करीब श्रद्धालु पहुंचे थे और कपाट खुलने के बाद पहले दर्शन किए और उससे पहले जो स्थानीय पारंपरिक नृत्य और गीत गाती महिलाएं वहां पर नजर आईं और भगवान बद्री विशाल के दर्शन करने के लिए करीब 20,000 से ज़्यादा श्रद्धालु यहां पहुंचे हुए थे। और अक्षय तृतीया के मौके पर kedarnath धाम के कपाट खुले और आज भगवान बद्री विशाल के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं के लिए भगवान बद्री विशाल के द्वार खोले गए हैं। और आज की सुबह की ये तस्वीरें जो कि काफ़ी आकर्षक और मनमोहक लग रही हैं और अब ढोल नगाड़े ताशे के साथ वहां पर काफ़ी संख्या में भगवान बद्री विशाल के दर्शन करने के लिए श्रद्धालु पहुंचे और पूरे विधि विधान से कपाट खोले गए।
तो ये देखिए, जहां पर पहले ही दिन ढोल नगाड़ों के साथ ये जो कपाट खुले हैं, भक्त पहुंचे और दर्शन किए। और देखेंगे आशीष के पहले ही दिन बड़ी संख्या में भक्त पहुंचे हैं बद्री विशाल के दर्शन करने के लिए। और आप भी News18 के माध्यम से घर बैठे दर्शन कीजिए। और ये सुंदर तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, जिस वक्त कपाट खुले उस दौरान किस तरीके का पूरा मनमोहक नजारा देखने को मिला।
आज से खुले ये कपाट दीपावली के अगले दिन बंद होंगे और तब तक भगवान बद्री विशाल, भगवान kedarnath के दर्शन करने के लिए श्रद्धालुओं के जाने और वहां से लौटने का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। chardham yatra की शुरुआत हो चुकी है और भगवान kedarnath के कपाट अक्षय तृतीया के दिन खोले गए और आज भगवान बद्री विशाल के धाम के कपाट खोले गए हैं। तो दो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं और इन दोनों ही तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि बेहद आकर्षक और मनमोहक ये दृश्य, जहां पर 20,000 के करीब श्रद्धालु पहुंचे थे आज दर्शन करने के लिए। सुबह जब कपाट खोले गए उस वक्त 20,000 के लगभग श्रद्धालु मौजूद थे और आज पूरा दिन जाते जाते ये संख्या आगे और कितनी बढ़ेगी इसकी कोई गिनती नहीं है और ये लगभग 6 महीने तक इसी तरह से सिलसिला चलता रहेगा।
कपाट खुल गया, मूर्ति सरसब्ज चकाचक है, बिल्कुल बड़ा सुंदर से और बड़ा मंगल बरस रहा था जब कपाट खुल रहे थे।
तो क्या
भगवान चकाचक घी में लबालब है, जैसा चाहते थे वैसा मिला हमें आज।
और आज कपाट खुल गया सब भक्तों के लिए और बहुत अद्भुत दृश्य देख रहे हैं आप, एकदम मनमोहक है और बहुत ही भक्तों में खुशी का लहर है। भगवान 6 महीना के लिए बद्री विशाल की कपाट खुल चुका है और बहुत ही अद्भुत है।
और चलिए बढ़ते हैं आगे, रुख करेंगे कुछ अन्य खबरों का। आज चौथे चरण के लिए वोटिंग कराने के लिए पोलिंग पार्टीज को रवाना किया जा रहा है।
पोलिंग पार्टियों को चुनाव सामग्री के साथ रवाना किया जाएगा। कल एमपी में 8 सीटों पर मतदान होना है। अंतिम चरण में मालवा निमाड़ की 8 सीटों पर वोटिंग होनी और उसके चलते आज वो तमाम तैयारियां पुख्ता कर ली जाएंगी जो कल कारगर सिद्ध होने वाली हैं। कल जो मतदान होगा उसके पहले जो बूथ स्तर पर तैयारियां होनी चाहिए उसे आज सुनिश्चित कर लिया जाएगा और पोलिंग पार्टियां अपने सामान के साथ आज रवाना होंगी जो कि सुरक्षित सफल मतदान कराने में जुटी हुई हैं।
चुनाव आयोग का दावा, निष्पक्ष और निर्भीक चुनाव संपन्न कराने का इन पोलिंग पार्टीज के सहयोग से ही सुनिश्चित हो पाता है। ऐसे में चौथे चरण कारण मध्य प्रदेश में अब 8 सीटों पर वोटिंग होने के बाद ये जो मतदान की प्रक्रिया है लोकसभा चुनाव की, ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में संपन्न हो जाएगी। हालांकि देश के कुछ अन्य राज्यों में, मसलन उत्तर प्रदेश, बिहार जैसे राज्यों में अभी भी वोटिंग आगे जारी रहेगी। कुछ और जगहों पर वोटिंग होनी है। तो ये जो प्रक्रिया इस वक्त आप को जिसकी जानकारी हम दे रहे हैं, ये मध्य प्रदेश की होने वाली 8 सीटों पर लोकसभा चुनाव की वोटिंग के संदर्भ में है। और आज लगभग सभी पोलिंग पार्टीज रवाना कर दी जाएंगी लोकसभा चुनाव के चौथे चरण के लिए। कल ही चुनाव प्रचार थम गया था और 10 राज्यों की 96 सीटों पर चौथे चरण में मतदान होना है। और मध्य प्रदेश में अंतिम चरण में मालवा निमाड़ की 8 सीटों पर वोटिंग होगी, जो कि पूरे लोकसभा चुनाव का चौथा चरण है, जिसमें इंदौर, देवास, उज्जैन, धार, रतलाम, खरगोन, मंदसौर और खंडवा जैसी सीट्स शामिल हैं। और अरुण, इसमें उज्जैन की महत्वपूर्ण सीट भी है, जहां पर खुद प्रदेश के मुख्यमंत्री जहां से आते हैं और ये मुकाबला भी देखना दिलचस्प होगा। तो
सबसे खास बात यह आशीष की जिन 8 सीटों पर मतदान होने वाला है वहां पर बीजेपी का कब्जा है। अब देखना यह है कि बीजेपी लगातार उन सीटों पर अपना कब्जा बनाए रखती है या फिर कांग्रेस, जिसने थोड़ा लेट प्रचार प्रसार किया है और वो जीत पाती है, या जिस तरीके से बीजेपी लगातार कोशिश में जुटी हुई है कि प्रत्येक 29 की 29 सीटें जीतेंगी बीजेपी और ये जो दावा करती आ रही है, अब देखना यही है कि आखिरकार 4 जून को क्या होता है। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि 8 की 8 सीटों पर अभी बीजेपी का कब्जा है और लगातार धुआंधार प्रचार प्रसार किया गया। कल की तस्वीरें भी आपने देखी हैं जब सीएम डॉक्टर मोहन यादव, बीडी शर्मा और साथ ही कांग्रेस से प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी धुआंधार प्रचार करने में जुटे हुए थे। पोलिंग पार्टियां आज रवाना कर दी जाएंगी। प्रत्येक बूथ में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं और चूंकि गर्मी बहुत ज्यादा है और वोटिंग प्रतिशत बढ़ाने की भी बात कही जा रही है, तो उस लिहाज से किस तरीके की व्यवस्थाएं वो भी तस्वीरों में आपको दिखाएंगे ही कल। लेकिन हाँ, ये भी कहा जा रहा है कि गर्मी के लिहाज से मतदाताओं को कोई दिक्कत ना हो, जो पोलिंग पार्टियां पहुंच रही हैं उनको कोई परेशानी ना हो, उसके चलते तमाम पुख्ता व्यवस्थाएं की गई हैं। और अब बात सतना से बड़ी खबर की, जहां जंगल में लगी भीषण आग। चित्रकूट मार्ग के किनारे जंगल में आग लगी।
आपको बता दें कि लगभग 1 किलोमीटर के क्षेत्र में ये आग फैल गई थी और मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम आग बुझाने की कोशिशों में जुटी हुई है और आग पर काबू पाने में काफी मशक्कत यहां पर वन विभाग को करनी पड़ रही है। और अब भीषण गर्मी के चलते और चूंकि गर्मी के बीच जंगल में नमी की कमी होती है और सूखी टहनियाँ, सूखे पत्ते इस आग को आमंत्रित करते हैं। हालांकि कई बार ये मानवीय गलती का भी परिणाम होता है। हालांकि यहाँ अब जो प्राथमिकता है वो आग बुझाने की है। सतना से तस्वीरें सामने आई जहां पर आग बुझाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है। देखिए, रात के वक्त भी वन विभाग पूरी तत्परता के साथ आग बुझाने में जुटा हुआ है। हालांकि कई बार नेग्लिजेंसी का ही ये परिणाम होता है। जिस वन भूमि की ओर ध्यान नहीं दिया जाता वहां पर इस तरह की घटनाएं होती हैं और इसके लिए एहतियाती कदम भी उठाए जा सकते हैं।
और साथ ही ये भी देखेंगे आशीष कि रोड के किनारे ही ये आग लगी हुई है। दरअसल सतना से चित्रकूट के बीच का जो रास्ता है वो पूरा जंगल एरिया है और उसके बीच से रास्ता निकला हुआ है। तो देखा जाता है कि घने जंगल है, ऊंची पहाड़ियां हैं और उन ऊंची पहाड़ियों के बीच में कई ज्यादातर सूखे ही पेड़ पौधे होते हैं और ये भी कारण है कि आग यहाँ पर बहुत तेजी से फैल जाती है।
और अब बात करेंगे कुदरत के कहर की, जो अफगानिस्तान में लोगों की जिंदगी में इस वक्त एक बड़ी मुसीबत बनकर आया है। कुदरत ने कहर बरपाया। बारिश का ये कहर 300 से ज्यादा लोगों की मौत का कारण बना है।
हजारों घर सैलाब में बह गए हैं। बदख्शां, बलगान, घोर और हेरात प्रांत में सबसे ज्यादा तबाही हुई है। कुदरत कब अपना रूप बदल दे कोई नहीं जानता है। हाल फिलहाल में सऊदी अरब में ऐसा देखने को मिला है जहां तूफान और भारी बारिश की वजह से शहर के शहर जलमग्न हो गए हैं।
और तो और गाड़ियां रेत में दफन हो गई थी। अब और वैसा ही कुछ नज़ारा अफगानिस्तान में भी देखने को मिल रहा है, जहां सूखी रेतीली जमीन और बंजर पहाड़ों वाले देश अफगानिस्तान की तस्वीर कुदरत ने अचानक बदल कर रख दी।
अंबिकापुर में निगम कर्मियों से मारपीट का मामला सामने आया, जहां अतिक्रमण हटाने के दौरान विवाद हुआ और मारपीट हो गई।
दरअसल नजूल की जमीन पर अतिक्रमण हटाने के लिए टीम पहुंची थी। वार्ड 3 में डेयरी फार्म के पास अतिक्रमण हटाने के लिए पहुंची थी टीम। गांधीनगर थाना इलाके का यह पूरा मामला। बिल्डिंग मटेरियल हटाने पर यहां विवाद हो गया था और इस पूरे विवाद का यह परिणाम ये मारपीट तक बात पहुंच गई। निगम कर्मचारियों के साथ हाथापाई की गई। और बढ़ते आगे आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल से निकले तो अब प्रधानमंत्री मोदी की उम्र पर आकर अटक गए हैं।
दरअसल इंडिया गठबंधन मुद्दों को तलाशते तलाशते जिस नायाब चीज को ढूंढ कर लाई है वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उम्र। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी अगले साल 75 साल के होने जा रहे हैं और बीजेपी में उनका बनाया नियम है कि 75 साल का होने पर नेताओं को रिटायर होना पड़ता है।
और ये रिटायरमेंट का मुद्दा अब अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी उठा रही है और इसलिए अब पीएम मोदी रिटायर होंगे तो फिर बीजेपी का पीएम उम्मीदवार कौन होगा। केजरीवाल ने कहा था कि पीएम मोदी अपने खास अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाएंगे और उधर अमित शाह ने यह साफ कर दिया है कि मोदी जी पीएम का तीसरा टर्म पूरा करेंगे। 75 की उम्र के बाद भी मोदी जी ही पीएम रहेंगे। सियासी उठापटक के बीच ये एक नया मुद्दा अरविंद केजरीवाल उठा रहे हैं। हालांकि इसके बारे में स्पष्ट कर दिया है अमित शाह ने। उनका ये कहना है कि नरेंद्र मोदी के ही नेतृत्व में सरकार चलेगी।
अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं। तो मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूं, आपका प्रधानमंत्री का दावेदार कौन है?
भैया मगर पहले एक बात समझ लो, उनकी बेस ये है कि मोदी जी को बदले जाएंगे। मोदी जी को बदलना ही नहीं है, मैंने स्पष्ट कर दिया, आप बैठ जाओ। अरे भाई, पहले मूल क्यों ऐसा बोले हैं कि 75 के बाद मोदी जी को बदलेंगे, वो तय हो चुका है, नहीं बदलना है, बैठ जाइए।
तो केजरीवाल के बयान पर सीएम साय का निशाना, जहां केजरीवाल अपना घर देखे, हमारा घर मजबूत है।
मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का यह कहना है कि अरविंद केजरीवाल के बयान पर जब उन्होंने निशाना साधा, कहा कि केजरीवाल अपना घर देखे, हमारा घर तो मजबूत है। और उनका इशारा था इंडिया गठबंधन की ओर, जहां पर अभी तक प्रधानमंत्री कौन होगा इसके लिए कोई चेहरा तय नहीं है। और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं और नेताओं की भगदड़ लगातार जारी है। पार्टी छोड़ छोड़ करके दूसरी पार्टियां ज्वाइन कर रहे हैं आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता।
वो लोग अपना घर पहले देख लें, हम लोग का घर मजबूत है, हम लोग की चिंता बिल्कुल भी नहीं करें। वो लोग अपना घर पहले देख लें, हम लोग का घर मजबूत है, हम लोग की चिंता बिल्कुल भी नहीं करें।
और बढ़ते हैं आगे, आपको बता दें महादेव सट्टा ऐप मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। आरोपी अर्जुन यादव ने एक बड़ा खुलासा किया है।
200 से ज्यादा बैंक अकाउंट से लेन देन, बैंक अकाउंट में रखे 3 करोड़ कराए गए फ्रीज, 20 से ज्यादा पैनल संचालित कर रहा था अर्जुन। और आप ये देखिए कि 200 से ज्यादा बैंक अकाउंट से लेन देन की बात भी सामने आई है। महादेव सट्टा केस में बड़े खुलासे हो रहे हैं, लगातार टीम छापेमार कार्रवाई कर रही है और इस दौरान आरोपी अर्जुन यादव ने खुलासा किया। 200 से ज्यादा बैंक अकाउंट से लेन देन किए गए हैं और बैंक अकाउंट में 3 करोड़ फ्रीज कराए गए हैं। तो 20 से ज्यादा पैनल संचालित कर रहा था अर्जुन। और आप ये देखेंगे कि हर दिन एक नई जानकारी लगती है टीम को। और अब महादेव सट्टा केस में ये बड़ा खुलासा है अर्जुन यादव के माध्यम से, जहां पर बैंक अकाउंट में रखे 3 करोड़ फ्रीज करा दिए गए हैं और तकरीबन 200 से ज्यादा ऐसे अकाउंट थे जिनसे लेन देन किया जा रहा था। गृह मंत्री अमित शाह कल वाराणसी में गंगा आरती में शामिल हुए। दशाश्वमेध घाट पर अमित शाह ने गंगा आरती के साथ साथ ड्रोन शो को भी देखा।
बता दें कि दशाश्वमेध घाट पर गंगा आरती के बाद एक ड्रोन शो हुआ और इस शो को देखने के लिए 88 घाटों पर करीब 2.5 लाख लोग पहुंचे और सिर्फ दशाश्वमेध घाट पर करीब 50,000 के करीब लोग पहुंचे हुए थे। और ये शो आज भी होगा। दशाश्वमेध घाट पर एक साथ 1000 ड्रोन्स उड़ाए गए और ड्रोन शो देखने पहुंचे करीब 50,000 लोग और ये शो आज भी किया जाएगा। और काफ़ी आकर्षक और मनमोहक यहाँ पर ये दृश्य होता है। रात के समय ड्रोन्स के माध्यम से एक तस्वीर उकेरी जाती है आसमान पर और रंग बिरंगी लाइट्स जो कि ड्रोन्स में लगी हुई हैं उनसे एक खूबसूरत नज़ारा यहाँ पर उकेरा जाता है, जिसमें आप देख सकते हैं भगवान शिव का डमरू एक आकृति यहाँ पर दिखाई गई है। उसके अलावा भगवान के धाम और काशी विश्वनाथ के मंदिर के प्रतिरूप को भी ड्रोन के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है। और ये देखिए कमल का फूल खिलता हुआ तस्वीरों में ड्रोन के माध्यम से दिखाया गया।
तो 1000 ड्रोन इस दौरान उड़ाए गए और यहां पर 50,000 से ज्यादा श्रद्धालु लोग पहुंचे हुए थे देखने के लिए वाराणसी में, जहां पर अमित शाह के साथ साथ सीएम योगी आदित्यनाथ भी मौके पर ये ड्रोन शो देखने पहुंचे थे।
और बढ़ते आगे बलौदाबाजार से बड़ी खबर आपको बता दें, 50 लाख के सेक्सटॉर्शन केस में पुलिस ने बड़ा एक्शन लिया है।
और ब्लैकमेल करने वाले आरोपियों की कुर्क होगी संपत्ति। फरार आरोपियों की जो संपत्ति है उसे कुर्क किया जाएगा। 6 आरोपियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। फरार 4 आरोपियों की पुलिस तलाश कर रही है। ब्लैकमेल कर आरोपियों ने पीड़ितों से 50 लाख रुपए वसूले थे और इसी पूरे मामले में ये बड़ा एक्शन, जहां 50 लाख के सेक्सटॉर्शन केस में पुलिस ने ये बड़ा एक्शन लिया है। ब्लैकमेल करने वाले आरोपियों की संपत्ति को कुर्क किया जा रहा है। बैतूल में अनियंत्रित होकर पलटी पिकअप, दुर्घटना में 27 लोग घायल हो गए।
आपको बता दें कि दो घायलों की हालत काफी गंभीर बनी हुई है। जिला अस्पताल में इनका इलाज चल रहा है। दुर्घटना के बाद पिकअप चालक अब मौके से फरार बताया जा रहा है। आमला थाना क्षेत्र के चुटकी गांव का ये पूरा मामला है।
किसकी पिकअप?
और बढ़ते आगे सूरजपुर में ग्रामीणों की पिटाई का एक मामला गरमाया हुआ है। दरअसल शादी समारोह से लौट रहे ग्रामीणों की यहां जमकर पिटाई की गई।
गाड़ी को रोककर 15 से 20 बदमाशों ने पिटाई कर दी। 4 ग्रामीणों को चोट आई है। देवीपुर जंगल की घटना बताई गई है। अब ये पिटाई क्यों की गई है, ये एक बड़ा सवाल है। बदमाशों का हमला, शादी समारोह से लौट रहे लोगों पर हमला किया गया। गाड़ी को रोककर 15 से 20 बदमाशों ने इनकी जमकर पिटाई कर दी। 4 ग्रामीणों को चोट आई है। खबर अशोकनगर से, जहां विवाद में चली गोलियां, दो पक्षों में विवाद के बाद गोलियां चल गईं।
आपको बता दें कि फायरिंग के बाद आरोपी फरार हो गए और मुंगावली क्षेत्र के बामोरी टांका गांव का ये पूरा घटनाक्रम बताया जा रहा है, जहां पर फायरिंग की गई है। फायरिंग के बाद से आरोपी फरार बताए जा रहे हैं। मुंगावली क्षेत्र के बामोरी टांका गांव का ये पूरा घटनाक्रम है। कुछ वीडियो भी सामने आया है। एक ये वीडियो देखिए, जहां पर एक बड़ी राइफल लिए हुए शख्स नजर आ रहे हैं। दो लोग जिनके हाथ में राइफल है और फायरिंग कर आरोपियों के फरार होने की बात कही जा रही है। मुंह पर कपड़ा बांधा हुआ है पहचान को छिपाने के लिए। आचार संहिता में फायरिंग को लेकर अब सवाल उठ रहे हैं। आदर्श आचार संहिता प्रभावी है। अभी एक और चरण में वोटिंग होनी है कल ही के दिन, और उससे पहले ये तस्वीर सामने आना पुलिस के इकबाल पर सवाल है।
और रीवा जिले के चाकघाट थाना प्रभारी आए दिन किसी न किसी कारण सुर्खियों में रहते हैं। ताजा मामला थाना क्षेत्र के पड़री गांव का सामने आया है।
दरअसल यहां चाचा और भतीजे में विवाद हो गया। भतीजा रिपोर्ट करने थाने आया तो उसे 2 दिन तक चक्कर लगवाया गया। फिर तीसरे दिन खुद थाना प्रभारी उषा सिंह सोमवंशी ने फरियादी को फोन करके धमकाया और जूता मारने की धमकी दी और अब पीड़ित की रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई। ये पूरी घटना जिसका एक ऑडियो वायरल हो रहा है और वहीं पूरे मामले की फरियादी ने त्योंथर एसडीओपी से भी शिकायत की है।
तेरे नेताओं की ऐसी की तैसी, सुन ले तू अब अच्छे से, रिकॉर्ड भी कर ले, है ना। मेरे फर्क नहीं पड़ता ना राजनीतिक दवा का, फालतू बकवास ना कर। तेरे बाप ने तुझे एक जूता मारा होगा, तू आएगा मेरे सामने दो जूते मैं मारूंगी तुझे।
मैंने फिर दरख्वास्त करी कि मैडम मेरी एफआईआर लिखी जाए, तो मुझे अभद्र तरीके से गाली दी, जूता मारने की बात कही कि तुझे थाने आएगा तो जूते से मारूंगी और तू मर भी जाएगा तो तेरी कंप्लेन नहीं लिखूंगी।
साथ में नेताओं को भी।
और साथ में जो राजनीतिक पार्टी, जबकि मैंने किसी नेता का ना कोई नाम लिया ना ये बोला नेता, पूरी बात की रिकॉर्डिंग भी निकाली जा सकती है, तो पुलिस प्रशासन के पास राइट भी है। तो ये भी बोला कि मुझे किसी नेता से फर्क नहीं पड़ता, यही प्योर शब्द थे और तेरे नेताओं।
वो अभी मेरे कार्यालय भी आया था, उसने अपनी व्यथा बताई है। कुछ पारिवारिक विवाद को लेकर के, उनके पारिवारिक इश्यूज़ को लेकर के उनमें वाद विवाद की स्थिति बनी हुई है। और जो ऑडियो की आप बात कर रहे हैं, तो इस मामले को देखा जाएगा, इसकी तस्दीक की जाएगी कि उस मामले में किसकी बातचीत चल रही है और क्या हो रहा है। इसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
और अगली खबर मंदसौर से, जहां लोकसभा चुनाव में मतदान से पहले पुलिस ने फ्लैग मार्च निकाला।
पूरे शहर में सशस्त्र पुलिस सहित पुलिस के अधिकारी फ्लैग मार्च में शामिल हुए। शांतिपूर्ण मतदान करवाने के लिए पुलिस की चाक चौबंद व्यवस्था रहेगी। पन्ना में विवादित रुंज डैम का काम फिर शुरू हो गया है। प्रदेश सरकार की महत्वपूर्ण परियोजना कोरोना और किसानों के विरोध की भेंट चढ़ गई थी।
बताते चलें कि किसानों का आरोप था कि उन्हें उनके अनुसार मुआवजा नहीं मिल रहा है। आपको बता दें कि जनता को शुद्ध पेयजल पहुंचाने के लिए अजयगढ़ स्थित विश्रामगंज के पास रुंझ परियोजना की शुरुआत 2018 में की गई थी, जिसके आसपास से करीब 48 गांवों के किसानों को खेती के लिए पानी उपलब्ध करवाना इसका लक्ष्य था और परियोजना को निर्धारित समय साल 2022 तक समाप्त हो जाना था, लेकिन अब इसके डेडलाइन के 2 साल बाद भी यहां काम पूरा नहीं हुआ है।
कोरोना के कारण भी प्रभावित रहा। ये एक्चुअल क्या है कि जून 2018 से कार्य प्रारंभ हुआ था और जो दिसंबर 22 में समाप्त होना था, लेकिन कोरोना काल आ जाने के कारण थोड़ा सा समय बढ़ गया है। अभी ये कार्य।
और धमतरी जिले में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ का एक मामला सामने आया, जिसमें एक नक्सली को मार गिराया गया है।
और यह मुठभेड़ रावण डिग्गी के जंगल में हुई है, जहां पर जंगल में पुलिस को माओवादियों की मौजूदगी की खबर मिली। धमतरी गरियाबंद डीआरजी की संयुक्त टीम ने यह कार्रवाई की है। पीओके में पाकिस्तान के खिलाफ सड़क पर उतरी जनता, महंगाई के खिलाफ फूटा लोगों का गुस्सा।
दरअसल प्रदर्शनकारियों और पुलिस में यहां झड़प हो गई। सब इंस्पेक्टर अदनान कुरैशी की इस झड़प में मौत होने की बात सामने आई है। महंगाई इस कदर बढ़ गई है कि वहां के लोग अब सड़क पर उतरकर प्रदर्शन करने को मजबूर हो गए हैं। और यहां जब प्रदर्शन चल रहा था उस वक्त पुलिस और स्थानीय लोगों के बीच विवाद हो गया और इस विवाद में एक सब इंस्पेक्टर अदनान कुरैशी की जान चली गई। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं पाक अधिकृत कश्मीर की, जहां पर इस वक्त महंगाई से जनता त्राहि त्राहि कर रही है। और बढ़ते आगे अब बात आईपीएल की। दरअसल कल कोलकाता और मुंबई के बीच ईडन गार्डन में मुकाबला खेला गया और कोलकाता ने मुंबई को 18 रनों से हरा दिया।
गेंदबाजों के शानदार प्रदर्शन की बदौलत कोलकाता मौजूदा सीजन के प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर गई है। मतलब कि आईपीएल में केकेआर इस सीजन के प्लेऑफ में जगह बनाने वाली पहली टीम है। टीम ने home ground Eden Gardens stadium में टॉस हारकर बैटिंग करते हुए 16 ओवर में 7 विकेट पर 157 रन बनाए। जवाब में मुंबई इंडियंस 16 ओवर में 8 विकेट पर 139 रन ही बना पाई। बारिश के कारण मैच 16-16 ओवर का खेला गया।
कोलकाता नाइट राइडर्स के वेंकटेश अय्यर ने 42 रनों की शानदार पारी खेली, जबकि आंद्रे रसल ने 24 और रितेश राणा ने ताबड़तोड़ 33 रन बनाए। पीयूष चावला ने 2 विकेट चटकाए। मुंबई की ओर से ईशान किशन ने सबसे ज्यादा 40 रन बनाए। तिलक वर्मा 32 और वरुण चक्रवर्ती, आंद्रे रसल और हर्षित राणा ने 2-2 विकेट्स लिए। Varun player of the match चुने गए।
बॉलीवुड अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी मां वैष्णो देवी के दर्शन करने पहुंची और अपनी सफलता की कामना की।
वे अपने साथियों के साथ जम्मू से एक विशेष चार्टर्ड हेलीकॉप्टर से दोपहर करीब 2 बजे भवन मार्ग स्थित सांझी छत पर हेलीपैड पर पहुंची और वहां से मां का जयकारा लगाते हुए 1.5 किलोमीटर पैदल चलकर भवन पहुंची और उन्होंने मां के दर्शन के साथ विशेष पूजा अर्चना की। वैष्णो देवी यात्रा के दौरान शिल्पा शेट्टी ने कहा कि जब मां का बुलावा आया हो तो उनके चरणों में पहुंच ही जाते हैं।
और इसी के साथ यहां पर रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
आप देखते रहिए News18 MP Chhattisgarh. नमस्कार।